नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल अनुज टेक में। दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ apparent density. तो दोस्तों, apparent density हम करते हैं wood का और foam material का। तो अभी ये हमारे पास एक सैंपल है wood, तो चलिए इसका डायमेंशन ले लेते हैं। सबसे पहले लेंथ, इसका लेंथ है four fifty fifty point two three और इसका विड्थ है फिफ्टी पॉइंट फोर फाइव और हाइट मेजर कर लेते हैं फिफ्टी पॉइंट वन नाइन। तो दोस्तों चलिए इसका वेट कर लेते हैं अब। इसका वेट आ रहा है one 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 point four three nine zero. तो दोस्तों दूसरा सैंपल हमारे पास foam का है, ये foam का सैंपल है। तो चलिए इसका भी डायमेंशन ले लेते हैं। सबसे पहले लेंथ, इसका लेंथ आ रहा है forty four point eight seven. इसके बाद विड्थ देख लेते हैं, इसका विड्थ है forty nine point one one और हाइट, हाइट है fifty one point five nine. तो दोस्तों इस सैंपल का भी वेट ले लेते हैं। इसका वेट आ रहा है three point zero five three nine. तो दोस्तों अब कैलकुलेशन कर लेते हैं इसका। Apparent density, इसका फार्मूला होता है mass divided by volume, length into width into height, L into W into H. तो mass is equal to triple one point four three nine zero, volume is equal to fifty point two three into fifty point four five into fifty point one nine. तो दोस्तों ये सारा वैल्यू हमने लिया है एम एम में, तो इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। One two seven one eight six point six M M cube आएगा ये। इसको सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो one two seven point one eight six six ये आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब में। अभी इसको फार्मूले में रख देते हैं। तो मास हमारा है triple one point four three nine zero divided by one two seven point one eight six six. तो ये हो जाएगा zero point eight seven six one gram per CC centimetre cube. इसको केजी में कन्वर्ट करेंगे तो मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड कर देंगे, ये आ जाएगा eight seventy six point one K G per metre cube. दोस्तों इसी तरह foam का भी कैलकुलेशन कर लेते हैं, उसका वेट है three point zero five three nine, volume इसका है forty four point eight seven into forty nine point double one into fifty one point five nine. ये सारा वैल्यू भी एम एम में है, तो ये आएगा double one three six eight one point nine M M cube. तो इसको सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे तो one one three point six eight one nine ये आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब में। इसको फार्मूले में रखेंगे तो three point zero five three nine ये हमारा वेट है, divided by one one three point six eight one nine, ये आ जाएगा zero point zero two six eight. ये आया ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब या क्यूबिक सेंटीमीटर। इसको केजी पर मीटर क्यूब में चेंज करेंगे तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा twenty six point eight K G per metre.